आज तक चैनल के मशहूर पत्रकार नवीन कुमार तो आपको याधी होंगे अपने दंदार आवाद से किस तरीके से हर खबर को शांदार बना देते थे लेकिन आज नवीन की हालत बहुत ही जारा खराब है उन्होंने एक वीडियो शेयर किया है उनकी एक वीडियो सोशल मीड मीडिया पर काफी वाइरल हो रही है जिसमें वह करोना से संक्रमित हो चुके हैं लेकिन इस दौरान उन्होंने कुछ ऐसी भावक वाते कहीं है सरकार के नीतियों को लेकर देश की विवस्थाओं को लेकर जिसे आप देखकर रोब पढ़ेंगे पहले आप यह पूरा वीड और सबको अपने अपने हाल पर छोड़ दिया गया है मैंने इससे पहले पिछले 40-45 साल में डॉक्टरों को बिलख बिलख कर रोते हुए नहीं दिखा है अब किसी भी डॉक्टर से बात कीजिए वो कहते हैं हमको मेडिकल प्रोफेशन से चिड़ हो गई है हम इस दिन के लिए तो इस पेशे में नहीं आए थे आक्सिजन के बिना अपने पेशेंट को तडब तडब कर मरना डॉक्टरों की नीन दुड़ा दे रहा है और आप यकीन मानिये मुझे ऐसा लगता है कि आज से साल भर बाद हमारे डॉक्टर बहुत सारी मानसिक पीमारियों से लड़ रहे होंगे जो मौटें वो देख रहे हैं और जितने असहाय वो महसूस कर रहे हैं इसके बाद जिस ट्रॉमा में वो जाएंगे उसका अंदाजा हमको और आपको नहीं है इस देश को नर्क बना दिया गया है इस देश को दोज़ख बना दिया गया है और हम सब को इतना बेचारा बना कर छोड़ दिया गया है जिसे हमारी कोई अहमियत नहीं खैर वो वक्त शायद गुजर जाएगा और जब ये गुजरा हुबा वक्त हमारे सामने आएगा तो मुझे नहीं मालूम मैं रहूंगा नहीं रहूंगा मुझे नहीं मालूम डॉक्टर मनीश रहेंगे नहीं रहेंगे डॉक्टर सोनू रहेंगे नहीं रहेंगे लेकिन जो लोग भी रहेंगे वो सोचेंगे कि इस तुनिया को और बहतर होना चाहिए वो सोचेंगे कि हमको हमारी याने वाली नसलों के लिए मंदिर और मस्चिद के जगड़ों से उपर उठना चाहिए वो सोचेंगे और सोचना चाहिए तो आपने देखा नवीन कुमार है पत्रकार है काफी प्रसिद्ध पत्रकार है इनके दमधार आवाज से जो खबर बनती थी उसकी बाती कुछ अलग होती थी और आज इनकी हालत यह हो चुकी है यह कुरोना से संक्रमित है लेकिन अस्पतालों की हालात को लेकर ये रोरो कर सच्चाई बया कर रहे हैं क्या कुछ इस्थिती है देश भर की उन्हों ने जो बाते कहीं हैं बेशक कहीं न कहीं देश की स्थिती बेहद मुश्किल में हैं क्या कुछ होगा तमाम अपडेट्स के लिए बडर हेड्लाइंस बिहार के साथ अगर आपने अब तक हाँ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर लिए धन्यवाद करें